Hello and welcome everyone to my YouTube channel this is Angsul Sadhukhan well इस वीडियो में ये पूरा हिंदी का रहेगा, ये पूरा series squares and square root का, ये एकदम बेसिक लेवल का है, पूरा का पूरा बेसिक लेवल का है। तो इस वीडियो हम लोग कुछ कुछ सीखेंगे, जैसे Squares क्या होता है, स्क्वायर रूट क्या होता है और कैसे कैसे उपाय से हम लोग स्क्वायर या फिर स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं। वेल स्क्वायर बहुत ही सिंपल है। अभी के लिए जितना हम लोग स्कूल के लिए फोकस करते हैं उसके लिए मेथड्स इसके लिए उतना खास कुछ नहीं है, बस इसके लिए दो मेथड्स है, तो आगे चल के हम लोग वो वो सीखेंगे। तो पहला आता है कोई भी चीज़ का स्क्वायर क्या होता है। स्क्वायर यानी मान लो मेरे पास टू है, तो टू का स्क्वायर हम लोग अलजेब्रा में भी करते आए नीचे छोटा क्लास में सिक्स या सेवन में। तो स्क्वायर बेसिकली क्या होता है, उसी नंबर को हम लोग दो बार मल्टीप्लाई करते हैं, यानी टू का स्क्वायर होगा टू इंटू टू, ठीक है। अब मान लीजिए टू के जगह पे मेरा फोर हुआ है, फोर है, तो मैं क्या करूँगा, फोर इंटू फोर करूँगा। तो फोर इंटू फोर क्या होता है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन निकल के आता है ना। फिर उसके बाद मान लो कि मेरा मन हुआ कि मेरे को नाइन का स्क्वायर निकालना है, तो नाइन का स्क्वायर हम लोग नाइन के ऊपर ऐसे टू लिख के लिखा जाता है नाइन का स्क्वायर। तो नाइन का स्क्वायर बेसिकली क्या होगा, फिर नाइन इंटू नाइन हो जाएगा। और हम लोगों को पता ही है नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन होता है। वेल, ये बेसिकली हम लोगों का स्क्वायर हो जाता है। स्क्वायर बेसिकली हम लोग को उसका कुछ खास खास नहीं है। बेसिकली जो नंबर हम लोगों को दिया जाएगा उसको हम लोगों को मल्टीप्लाई करना है उसी के साथ। मान लीजिए कि मेरे पास एग्जाम्पल के तौर पे मेरे पास 59 दिया हुआ है, तो 59 का स्क्वायर क्या होगा, 59 इंटू फिफ्टी नाइन। वेल ये क्या होगा, नाइन नाइन से एट्टी वन, आके निकल के आ जाएगा eight, nine forty five, ninety, ninety eight, carry में आएगा nine, twenty five, twenty five plus nine हो गया थर्टी फोर। तो आप लोग इसको मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। ये मैंने एक ही लाइन पे कर दिया। वेल इसका ऐसा ट्रिक है एक तो आ, कि कैसा टू डिजिट कोई भी नंबर का स्क्वायर कैसे करे, वो ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ मैंने, तो वो आप देख सकते हैं। लेकिन मैं स्कूल के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप उसी मेथड से एग्जाम में भी करें, नहीं तो फिर आपका टीचर आपको मार्क्स नहीं देंगे। वेल, उस मेथड को आप चेक कर सकते हैं ज़रूर, राफ में कीजिए, राफ में करके देख लीजिए कि आपका आंसर सही आया है कि नहीं आया है। वेल आगे चलते हैं। ये एकदम बहुत ही सिंपल था, आगे जाके इसका भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम लोग करेंगे आगे का वीडियो में। तो ये वीडियो बेसिकली बहुत छोटा वीडियो रहेगा, उसके लिए हम लोग सीखेंगे स्क्वायर किसको कहते हैं, स्क्वायर रूट किसको कहते हैं और कितना सारा मेथड्स हम लोग सीखेंगे। वेल अगला आ जाते हैं स्क्वायर रूट में। स्क्वायर रूट बेसिकली क्या होता है, उल्टा होता है स्क्वायर का। स्क्वायर में हम लोग जो चीज़ करते हैं उसको मल्टीप्लाई करके वो नया नंबर निकल के आता है। मान लीजिए कि इस नंबर से मेरे को फोर से मेरे को सिक्सटीन मिला, नाइन से मेरे को एटीन मिला, वो स्क्वायर करके करने के बाद मिला। स्क्वायर रूट क्या करते हैं, उसका ही उल्टा करता है। उल्टा करता है यानी अगर मेरे को एट्टी वन दिया गया है, मान लीजिए कि स्क्वायर रूट को हम लोग ऐसे तरीके से लिखते हैं और इसके अंदर अगर हम लोग 81 बिठा दें तो 81 का स्क्वायर रूट हो जाएगा हम लोगों का 9। तो बेसिकली देखिए इसका पूरा उल्टा। अब मान लीजिए कि मेरे पास 16 का स्क्वायर रूट है तो 16 का स्क्वायर रूट क्या बनेगा, 4 बनेगा। और उसके साथ हम लोग यहाँ पे एक और चीज़ मज़ेदार वाला बात है जो कि मैंने पहले नहीं बोला था, स्क्वायर रूट करने में आज मज़ा आएगा। देखिए मान लीजिए माइनस फोर का स्क्वायर करना है, ठीक, तो minus four into minus four क्या होगा, देखो minus four into minus four, हम सबको पता है कि माइनस माइनस से क्या होता है, प्लस बन जाता है, तो ये प्लस और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन आता है। देखो माइनस फोर का स्क्वायर भी हम लोगों को सिक्सटीन ही आएगा। अब यहाँ पे कन्फ्यूजन वाला बात है कि फोर का भी सिक्सटीन आ रहा है, माइनस फोर का भी सिक्सटीन आ रहा है, लेकिन ये आंसर यहाँ तक सही है। और जैसे ही हम लोग स्क्वायर रूट पे आ जाते हैं, जैसे मान लीजिए मेरे पास सिक्सटीन दिया हुआ है, दिया हुआ है, तो मेरे को जो स्क्वायर रूट करना है तो मेरा आंसर क्या होगा, प्लस फोर रहेगा या फिर माइनस फोर रहेगा। और इसी कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए हम लोग हम लोगों का आंसर होगा प्लस माइनस फोर और प्लस माइनस नाइन। ये प्लस माइनस को ऐसे लिखा जाता है, ऊपर में प्लस लिखा जाता है, उसके नीचे में माइनस लिखा जाता है। इसका अर्थ ये निकल के आता है कि रूट ओवर सिक्सटीन का वैल्यू प्लस फोर भी होता है और माइनस फोर भी होता है। वेल, यहाँ तक और मान लीजिए कि मेरे को स्क्वायर रूट दिया हुआ है फिफ्टी नाइन का, मतलब यानी थ्री फोर एट वन का, तो थ्री फोर एट वन का जो रूट ओवर आएगा, इसको हम लोग स्क्वायर रूट को ज़्यादातर हम लोग root over root over root over करके बोलते हैं। तो बेसिकली ये रूट और ओवर लिख देते हैं, अंडर ओवर जो होता है प्रीपोजिशन वो वाला लिख देते हैं रूट ओवर। वेल बेसिकली तो थ्री फोर एट वन का रूट ओवर क्या होगा, हम लोग आ जाएगा फिफ्टी नाइन। तो यहाँ पे भी हम लोग लिखेंगे प्लस माइनस फिफ्टी नाइन, और एग्जाम में हमेशा प्लस माइनस लिखना ना भूलें। उसके बाद हम लोग आ जाएंगे मेथड्स में। मेथड्स में क्या होता है कि बहुत दो दो तरीके का मेथड होता है। हम लोगों का सिलेबस में जितना भी है उसमें हम लोगों का दो मेथड सिखाया जाता है। अब देखिए स्क्वायर का तो हम लोग उसे मल्टीप्लाई करना है तो उसका उसका खास कुछ मेथड नहीं है, मेथड अलग अलग नहीं है। लेकिन अगर आप, आप लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम वगैरह में जा रहे हैं तो स्क्वायर करने का बहुत ही शॉर्टकट ट्रिक है। वो एक वीडियो मैंने बना चुका है, दूसरा एक और वीडियो बनाएंगे उसके सीरीज़ के कि स्क्वायर रूट उसी नंबर का करेंगे जिसमें लास्ट में फाइव हो, वो और भी आसान से होता है। वेल लेकिन स्कूल के लिए वो बिल्कुल भी यूज़ ना करें, वो आप रफ में रखे आंसर लिख सकते हैं, लेकिन कॉपी में ऐसे मत कीजिए, नहीं तो फिर टीचर मार्क्स नहीं देंगे। वेल मेथड निकल के हम लोग का दो आता है, एक तो आता है प्राइम फैक्टराइजेशन और दूसरा आता है हम लोग का डिवीजन वाला। ठीक है, डिवीजन में क्या होता है कि हम लोग को डिवाइड करते करते एक खास तरह का डिवीजन है, नॉर्मल ऐसे नॉर्मल जो हम लोग डिवाइड करते हैं उसी वाला वो वाला नहीं है। और जो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड है वो बेसिकली हम लोग का वो एलसीएम जैसे करते हैं उसी हिसाब से। मान लीजिए स्क्वायर रूट करना है किसका ना 81 का करना है, तो मान लीजिए 81 का करना है। अब 81 किससे डिवाइड होता है, 3 से डिवाइड होता है। देखो 1 से तो डिवाइड होता है तो 1 हम लोग लिखते नहीं कभी, तो 81 का अगर एलसीएम के जैसा करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे आ जाएगा 27। आप लोग वीडियो पॉज करके यहाँ पे कॉपी करके देखिए। फिर से हम लोग 3 में जाएंगे तो 9 आ जाएगा, फिर से 3 में जाएंगे तो थ्री आ जाएगा। तो कितना थ्री आया मेरा? चार गो थ्री आया। उसी हिसाब से हम लोग यहाँ पे लिखेंगे चार गो थ्री यानी दो गो थ्री आ जाएगा, ठीक है? तो आंसर होगा दो गो थ्री। तो थ्री इंटू थ्री मेरा आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे चार थ्री है तो मेरा आंसर निकल के आएगा सिर्फ उसका आधा। अगर मान लीजिए कि छः है तो यहाँ पे आएगा तीन, यहाँ पे दस है तो यहाँ पे आएगा पाँच। और ऐसा कभी नहीं होगा, मतलब अभी के लिए हम लोग मान लेंगे, कभी अब ऐसा कभी नहीं होगा कि मेरे पास ऑड नंबर आया, मतलब मान लो कि मेरे पास थ्री आया, तब हम लोग नहीं करेंगे, वो आगे किसी के जाके सीखेंगे अगले वीडियो पे। तो थ्री इंटू थ्री का वैल्यू क्या होता है? नाइन। तो देखिए रूट ओवर एट्टी वन का वैल्यू नाइन भी आ गया। अब ऐसा होगा कि कुछ कुछ वैल्यू हम लोगों को याद अगर करेंगे हम लोग, वो हम लोगों के लिए एग्जाम के लिए आसानी होगा और सॉल्व करने में भी मुश्किल आसान हो जाएगा, बहुत ही ईजी तरीके से हम लोग कर पाएंगे। तो हम अगले वीडियो में बोलेंगे कि कौन सा कौन सा स्क्वायर और किस किस चीज़ का स्क्वायर रूट हम लोग एक साथ याद रख सकें। वेल अगला आता है डिवीजन मेथड का। डिवीजन मेथड मैं इस वीडियो में नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि वो तो लंबा में चौड़ा मेथड है, लेकिन वो मेथड हम लोगों का एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये वाला जो मेथड है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें से मार्क्स ज़्यादा भी आएगा और टीचर लोग एग्जाम में क्या होगा कि इसी मेथड मेंशन कर देंगे वो लोग कि find that square root of using division method या ऐसा कुछ, ठीक। चलिए यहाँ पे ये वीडियो खत्म करते हैं, मिलते हैं अगला वीडियो पे। Thank you.